नमस्कार, स्वागत है आपका अभ्युदय क्लासेस में। काफ़ी दिन बाद आज क्लासेस हो रही है। जो पिछले पाँच सात दिन गए बहुत प्यारे निकले हैं। देखो क्या होता है कि काफ़ी कभी आपने देखा है साल भर बाद में कभी दो तीन दिन के लिए बुखार हो जाता है तो भी बड़ा आनंद आता है, तो वही आनंद हमने पिछले पाँच सात दिन के लिए लिया था। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी क्रम में हमने बैंकिंग एवं मौद्रिक नीति देख ली थी। देखो शबाना, मुझे तुम्हारा मैसेज मिल गया था और इनफैक्ट जो तुम डेली बता रहे थे कि सर क्लास ले लो, क्लास ले लो, मेरे को भी बड़ी उत्सुकता थी पुनः इसको शुरू करने की। तो आज थोड़ा सा विभिन्न आयाम या विभिन्न तरीके से इसको लेने का प्रयास करेंगे और कोशिश करूँगा कि मेरी बात तुम तक अच्छे से पहुँच जाए। ये जो गैप रहा है ना, ये भी हम बहुत जल्दी इसको फुलफिल कर लेंगे। क्लासेस की थोड़ी फ्रिक्वेंसी अब बढ़ा लेंगे और बढ़ाने के बाद के बाद जो हमारा इकोनॉमी का कोर्स बचा हुआ है उसको भी पूरा कर लेंगे और उसके बाद हिस्ट्री, पॉलिटी और ज्योग्राफी वाला सेक्शन है उसको भी स्टार्ट कर देंगे। जो मैंने तुमसे कहा है ना कि भैया दिसंबर तक कैसे भी करके जो अगले वर्ष में जो तुम परीक्षा देने वाले हो उसके लिए तुम्हारी तैयारी हो जाएगी, तो मतलब हो जाएगी। चलिए शुरू करते हैं आज का बड़ा प्यारा टॉपिक जिसका नाम है मुद्रास्फीति। क्या स्फीति? मुद्रास्फीति, inflation जिसको बोलते हैं। देखो ये ऐसी ज़बरदस्त चिड़िया है मुद्रास्फीति कि अच्छे अच्छों के होश उड़ा देती है, सरकारें बदल देती है। प्याज के जब भाव बढ़े थे तो मनमोहन जी की सरकार ही बदल गई, बताओ आप। हाँ, और वाजपेयी जी के टाइम पे भी नानी याद दिला दी थी इसी मुद्रास्फीति ने। मतलब कि ये जो मुद्रास्फीति है ना, ये जो आपकी मुद्रास्फीति है, ये भैया विलेन भी है तो साथ साथ हीरो भी है। अच्छा, वर्तमान में जो भी एक डिबेट चल रही है ना एक्ट्रेस और हीरोइंस के ऊपर, हीरो के ऊपर, एक बात ध्यान रखना, ये जितने भी कलाकार अभी ड्रग केसेस में पकड़ में आ रहे हैं ये सारे क्या हैं, एक्टर हैं, ये हीरो हीरोइन नहीं है। हीरो कौन है? सरदार पटेल है, भगत सिंह है, बटुकेश्वर दत्त है, हाँ, सुभाष चंद्र बोस है, ये लोग हीरो हैं। ये हमारे परमवीर चक्र विजेता जो सैनिक है वो हीरो हैं, ये हीरो नहीं है, ये स्वयंभू हीरो बनने की कोशिश करते हैं, है ना। तो ये कौन है? एक्टर है। एक तो इनका प्रोनाउंसिएशन आज के बाद ठीक करना कि ये फला एक्टर है, ये फला एक्ट्रेस है, समझ गए। तो हीरो कौन है और विलेन कौन है हमारी अर्थव्यवस्था में? तो मुद्रास्फीति है। कौन है? मुद्रास्फीति। चलो इसके बारे में आज देख लेते हैं। देखो तो वर्तमान में जो हमारी Economy चल रही है ना, इस देश की अर्थव्यवस्था में कुछ सबसे बड़ी कोई चुनौती है ना आज के समय में, तो वह कौन सी है? मुद्रास्फीति है। कौन सी है? यह मुद्रास्फीति ही है, है ना। देखो जैसे मैंने आपको बताया ना कि वर्तमान में अब जो भी आस्पेक्ट्स अपने लेते हैं अर्थव्यवस्था को दौड़ाना है या घटाना है, वो सारे किस पर लेके चल रहे हैं? Inflation पे लेके चल रहे हैं। हमारी जो मॉनेटरी पॉलिसी भी बनी हुई है ना, उस मॉनेटरी पॉलिसी ने भी जो अपना क्राइटेरिया बांध रखा है वो भी क्या बांध रखा है कि देश की यदि मुद्रास्फीति फोर परसेंट के प्लस माइनस टू होती है तो हम उसी के अनुसार अपनी नीति बनाएंगे। और इन्होंने यह भी तय कर रखा है कि ये फोर परसेंट से प्लस माइनस टू से मेरा तात्पर्य मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि दो प्रतिशत से लेके छः प्रतिशत के बीच में मुद्रास्फीति रहनी चाहिए। हमारा सारा जोर Economy का क्या है, जो भी नए हम पॉलिसीज़ लेके आते हैं, जो भी हम नए कोई नियम कायदे लेके आते हैं, उसके पीछे कौन काम करता है कि हमारे देश की जो मुद्रास्फीति है वो दो प्रतिशत से छः प्रतिशत के बीच में रहनी चाहिए। अच्छा, मुझे एक चीज़ और बताओ, मुद्रास्फीति एक होती है जीरो परसेंट, जिसे हम कोई बेंचमार्क मान लेते हैं, जीरो परसेंट से यदि हम ऊपर चलते हैं एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट, चार परसेंट, तो हम क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति घट रही है। अच्छा, जीरो परसेंट से यदि कम चले जाए, मतलब नेगेटिव में मुद्रास्फीति चल जाए, तो उसको क्या बोलेंगे? उसको भी मुद्रास्फीति बोलेंगे। ये ध्यान रखना, एक मिसकॉन्सेप्शन निकाल दो, जो हमारी शब्दावली में हम बोलते हैं ना कि साहब डिफ्लेशन आ गया, उसको भी हम समझेंगे, लेकिन मुद्रास्फीति प्रतिशत में तय व्यक्त की जाती है और यह भैया नेगेटिव भी हो सकती है तो पॉजिटिव भी हो सकती है, समझ गए। हमने एक दर के माध्यम से मुद्रास्फीति बताते हैं तो ये एक परसेंट भी हो सकती है तो माइनस एक परसेंट भी हो सकती है, इसको हम inflation ही बोलते हैं। क्लियर है ना? हाँ, इसको व्यक्त कैसे करेंगे? रेट ऑफ inflation, महंगाई मतलब मुद्रास्फीति की दर के माध्यम से इसको बताएंगे, समझ गए? स्पष्ट है? जैसे हम कई बार बोलते हैं ना भैया महंगाई महंगाई तो कुछ भी नहीं है, अब तो सब सस्ता ही सस्ता है, तो ये पर्यायवाची शब्द ही मानो आप। अगर नेगेटिव में भी अगर मैं मुद्रास्फीति की बात करता हूँ, इकोनॉमिक्स में ये बहुत बड़ी भ्रांति है। जैसे ही अब जीरो प्रतिशत से कम कहीं पर मुद्रास्फीति रहती है तो हम बोलने लग जाते हैं, उसको डिफ्लेशन बोलने लग जाते हैं ना। तो क्या है भैया, मुद्रास्फीति का एक पहला कॉन्सेप्ट मान के चलना, ये हम मुद्रास्फीति दर के माध्यम से व्यक्त करते हैं और यह मुद्रास्फीति जीरो प्रतिशत से कम में होती है तो हम क्या बोलेंगे, नेगेटिव रेट ऑफ inflation है, ऋणात्मक दर है मुद्रास्फीति की। स्पष्ट है? बहुत बढ़िया। अब देखो स्क्रीन पे देखो, मैंने आपको एक ट्राइंगल बना रखा है। इस ट्राइंगल में मैंने आपको दिखा रखा है, एक तो विनिमय दर दिखा रखी है ट्राइंगल के एक वर्टेक्स पे, एक मुद्रास्फीति और एक दिखा रखी है वृद्धि दर। ये तीन मैंने आपको त्रिक दिखा रखे हैं। त्रिक से मेरा क्या तात्पर्य है कि हमारी जो Economy है ना, इसके तीन बेसिक प्लेयर पिलर हैं। इन तीन बेसिक पिलरों में एक तो हो गया विनिमय दर, एक हो गया वृद्धि दर और तीसरा हो गया मुद्रास्फीति। इसी पर हमारी Economy टिकी हुई है। और ये जो तीनों पॉइंट है ना दोस्तों, इन तीनों पॉइंटों के प्रति हमारे देश में अभी भी इतनी जागरूकता नहीं है। विनिमय दर के माध्यम से, वृद्धि दर के माध्यम से या मुद्रास्फीति के माध्यम से। हम ये तो जानते हैं कि महंगाई बढ़ गई, सब्जी लेने गए, प्याज लेने गए, जो कल चालीस रुपये का था आज साठ या पैंसठ रुपये का मिल रहा है, लेकिन हमें यह नहीं पता कि ये हो क्यों रहा है ऐसा। देखो मंडी में तो अखबार में खबर आती है कि प्याज आज भी उसी रेट में मिल रहा है जो कल की रेट में मिल रहा था, लेकिन हमें मालूम पड़ता है कि सब्जी मंडी में भाव बढ़ गए। कैसे बढ़ गए भैया? जो पीछे जो आड़ती होते हैं ना, जो भैया गोदाउन में इनको संभाल के रखते हैं, इकट्ठा करके रखते हैं, वो क्या करते हैं, स्पेकुलेशन करने लग जाते हैं। जैसे कि नागपुर में उन्हें मालूम पड़ता है कि आने वाला प्याज जो है वो अब पाँच दिन में आने वाला है या छः दिन में आने वाला है, तो आप देखना ये क्या करेंगे कि आने वाले पाँच छः दिन से पहले, एक दो दिन पहले दाम बढ़ा देंगे प्याज के। क्या दाम बढ़ा देंगे? और जैसे ही हो हल्ला मचेगा, सडनली आपको मालूम पड़ता है जो साठ रुपये का प्याज था वो घटते घटते पैंतालीस पर आ गया। समझ गए? अब आप इसमें हेर फेर समझो, जो प्याज महाराष्ट्र से आया वो तो और भी सस्ता आया, और इन्होंने साठ रुपये दाम बढ़ा के एकदम से जो पैंतालीस रुपये किलो पे लेके आए, और वह प्याज जो इनको पहले चालीस रुपये का पड़ रहा था और नया माल आने पर वो सपोज करो तीस का पड़ रहा था, तो क्या करेंगे पैंतालीस का घटा के फिर ये चालीस पे कर देंगे। मतलब इन्होंने और लाभ कमा लिया। अब अभी बहस चल रही है ना, मेरे पास राहुल का फ़ोन आया था सर कि ये जो ये कृषि विधेयक अब कानून बन चुका है इसके बारे में एक लेक्चर ले लो। मैं रोज़ उसके बारे में पढ़ रहा था, खूब उत्सुकता होती थी क्योंकि मेरा बड़ा प्रिय विषय है, क्योंकि हम तो इसको फील करते हैं ना इस विषय को। तो मैंने कहा यार कोई कैसे भी करके विषय आपके साथ लेके आऊँ। तो देखो अब अपन भले चंगे हो गए हैं, एक बार ये इकोनॉमी का सेशन ले लेते हैं, इसके बाद एक सेशन लेंगे जिसमें जितने भी इस बार की संसद में विधेयक लिए गए हैं उन सभी विधेयकों के बारे में आप और मैं चर्चा कर लेंगे। समझ गए? तो ये कौन कौन से तीन पिलर हैं ध्यान रखना, विनिमय दर, वृद्धि दर और मुद्रास्फीति। ये हम इकोनॉमी के तीन पिलर मानते हैं और तीन पिलरों में से एक बहुत ही मजबूत पिलर है मुद्रास्फीति। ये देख लेना ना, देखो नोट्स फॉर्म में जैसे दिए इसको ऐसे ही बना लेना, उतार लेना। अब हम समझ लेते हैं इसकी डेफिनेशन क्या है। देखो प्रीवियस लेक्चर आप सबने देखे होंगे तो आपको ये तो अवश्य ध्यान होगा कि मैंने आपसे हर बार कहा है कि जो मुद्रास्फीति है वो क्या होती है। आज मैं सब्जी लेने गया तो टमाटर के भाव अगर चालीस रुपये हैं, सपोज करो चालीस रुपये से मेरा क्या तात्पर्य है कि कल ये तीस रुपये के थे और आज चालीस रुपये के हैं, तो मैं घर आके क्या कहूँगा कि साहब आज तो माँ टमाटर के भाव बहुत बढ़ गए, मतलब महंगाई बहुत बढ़ गई। क्या ये महंगाई बढ़ गई क्या? आप सबको मालूम है कि सर महंगाई ये नहीं होती है, महंगाई ये होती है जब आपके टमाटर के दाम, दाम चालीस रुपये आज भी हैं, कल भी हैं, अगले दिन में हैं, और एक सप्ते दो सप्ते तक आप क्या पाते हैं कि उस प्रोडक्ट के दाम लगातार ही आपको बढ़े हुए मिलते हैं, तो आप क्या बोलते हैं कि बड़ी महंगाई आ गई। समझ गए? अच्छा, अब ये सर अब कितने दिन तक माने, सात दिन माने, पंद्रह दिन माने कि भाव बढ़ रहे हैं तो इसको हम मुद्रास्फीति बोलें। देखो इसको सामान्यतः एक माह माना जाता है। हम जो कैलकुलेशन करते हैं ना inflation की, वो भी हम एक माह के डेटा के माध्यम से करते हैं। तो आप भी ये मान के चलना कि जब सब्जी लेने जाओ और मुद्रास्फीति मतलब कि किसी सब्जी के भाव लगातार आपको एक माह तक बढ़े हुए मिले तो मान लेना महंगाई आ गई है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि पाँच सात दिन बाद ही एकदम से भाव गिर गए तो महंगाई भी गिर गई या मुद्रास्फीति भी उसकी गिर गई, नहीं, एक माह तक कंसिस्टेंसी अगर पूरे बाजार में रहती है तो इसको बोलेंगे मुद्रास्फीति। इसमें दूसरी बात और जोड़ लेना आप। अच्छा, आप लेने गए सब्जी, केवल टमाटर के भाव ही आपको बढ़े हुए मिले और बाकी सब्जियों के भाव बढ़े हुए नहीं मिले तो क्या इसको मुद्रास्फीति बोलेंगे?
देखो मेरे प्यारे दोस्तों, सभी सब्जियों के भाव एक साथ बढ़ेंगे ना तो ही मुद्रास्फीति बोलेंगे। पर्टिकुलर यदि टमाटर के भाव बढ़ गए तो इसको मुद्रास्फीति नहीं बोलेंगे। मतलब क्या होता है मुद्रास्फीति में, एक पूरा बंच ऑफ बास्केट होता है जिसके भाव एक साथ बढ़ते हैं। आप सब्जी लेने गए तो आपको भाव बढ़े मिले, आप दाल लेने गए तो आपको बाजार में भाव बढ़े हुए मिले, आप गोलगप्पे खाने गए तो जहाँ दस रुपए के वो पाँच या छः गोलगप्पे देता था, अब वो चार ही दे रहा है आपको। ध्यान रखना, गोलगप्पे मुद्रास्फीति बढ़ने पर कम हो जाएंगे, समझ गए। और मुद्रास्फीति यदि कम हो जाएगी तो गोलगप्पे आपको ज़्यादा मिल जाएंगे, समझ गए। हाँ, गोलगप्पे छः के पाँच ही रह जाएंगे, समझ गए। और हाँ, बाकी चीज़ों के दाम बढ़ जाएंगे। चलिए, इस परिभाषा में देखो मैंने कीवर्ड लिखे, एक तो मूल्य स्तर, एक सतत वृद्धि और एक माह। मतलब कि पर्टिकुलर किसी बास्केट ऑफ प्रोडक्ट के मूल्य स्तरों में यदि सतत वृद्धि होती है और एक माह तक वो वृद्धि दृष्टिगोचर होती है तो उसी को क्या बोलेंगे हम, मुद्रास्फीति बोलेंगे, inflation बोलेंगे। अच्छा, ये सी सी ई ए दो हज़ार नौ में इन्होंने भी एक डेफिनेशन दी है। सी सी क्या है, cabinet committee of economic affairs. दो हज़ार नौ में उन्होंने मुद्रास्फीति की डेफिनेशन दी थी। ये डेफिनेशन देख लो, इन्होंने दो इसमें पॉइंट बताए थे मेन कीवर्ड। अगर ये आपको दृष्टिगोचर होते हैं तो क्या हो रही है, मुद्रास्फीति बढ़ रही है। पहली, मुद्रा के मूल्य स्तर में होने वाली लगातार वृद्धि, जो मैंने आपसे कहा था ना, ये जो लगातार अगर किसी कीमत में वृद्धि हो रही है तो इसको क्या बोलेंगे, मुद्रास्फीति बोलेंगे। क्या बोलेंगे, मुद्रास्फीति। कीवर्ड क्या है, लगातार वृद्धि। दूसरा, मुद्रा के क्रय शक्ति में होने वाली गिरावट। क्रय शक्ति मतलब परचेजिंग पावर। इसका मतलब क्या है सर, देखो आप गोलगप्पे लेने गए, दस रुपए के आपको कितने गोलगप्पे मिलते थे पहले, छः। कितने मिलते थे, छः। अब आप दस रुपये लेके गए और गोलगप्पे कितने मिले आपको, पाँच। तो क्या हो गई, उस दस रुपये की क्रय शक्ति कम हो गई, समझ गए। चलो दूसरा उदाहरण देखते हैं। पहले आप दस रुपये के तीन समोसे मिलते थे हमारी दुकान पर, आपको कितने मिलते थे, दस रुपये के तीन समोसे मिलते थे। और अब आपको दस रुपये के कितने समोसे मिलते हैं, दो समोसे मिलते हैं। तो क्या हो गया, उस दस रुपये की वैल्यू में कमी आ गई, समझ रहे हो ना। जो दस रुपये पहले आप लेके जाते थे उस दस रुपये के बदले में आपको तीन समोसे मिला करते थे, अब कितने मिलते हैं, दो समोसे ही मिलते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, मुद्रास्फीति क्या हो गई, मुद्रा के मूल्यों का क्षरण हो गया। क्या हो गया, उस मुद्रा के मूल्यों का क्षरण हो गया। देखो मुद्रा के मूल्यों का क्या हो गया दोस्तों, क्षरण हो गया। अच्छा एक चीज और ध्यान करो, एक तो मुद्रा के मूल्यों का क्षरण होता है, इसी तरीके से गरीबी होती है। गरीबी क्या होती है, जैसे आज मैं गरीब हूँ, हाँ, आ, गरीब पे एक मुझे बड़ा मज़ेदार किस्सा ध्यान में आया। हमारे एक मित्र हैं, वो वैसे तो बैंक में बहुत बड़े अधिकारी हैं, लेकिन क्या वो मूंजी आदमी है। हमारे राजस्थान में मूंजी मतलब क्या होता है, कंजूस बोला जाता है। ऐसे ज़बरदस्त कंजूस है, पूछो मत। तो वो भाभी जी हैं, वो स्कूल में पढ़ाती हैं, मतलब स्कूल में लेक्चरर हैं वो। तो मैं उनके घर गया था एक बार मिलने, तो वहाँ लड़ाई चल रही थी। तो बोले बोले भाई साहब देखो आपके भैया तो बड़े ज़बरदस्ती हैं। बोले कि अभी हम बस स्टैंड पे उतरे थे, बस स्टैंड से लेके यहाँ तक मुझे पैदल लेके आ गए। बस स्टैंड से मेरा तात्पर्य है कि मेन बस स्टैंड से ये आ तो गए थे कहाँ पर, अपने घर के पास में किसी चौराहे तक, और वहाँ से घर पे पैदल लिया है वो भाभी जी को। और बोले कि ये क्या क्या करेंगे, ये इतने बड़े बैंक में अधिकारी हैं, मैं कमाती हूँ, हम दोनों कमाते हैं, लेकिन हम गरीब के गरीब ही हैं। तो वो भाई साहब कह रहे थे जो हमारे मित्र थे, काहे की गरीब है, मैं कमाता हूँ साठ हज़ार रुपये हैं, तू कमाती है पचास हज़ार रुपये, एक लाख रुपये अपन महीने कमा के लाते हैं, अपन गरीब कैसे हो गए? बोले गरीब ही हैं अपन। देखो गरीब वह होता है जो अपने संसाधनों को, जिनके पास संसाधनों को प्राप्त करने की क्षमता नहीं होती है। संसाधनों का मतलब प्राप्त करने का आपका शरण हो जाता है, मतलब कि मानव संसाधन का शरण हो जाता है। तो यही समझाने, देखो है तो लेक्चरर, तो भाभी जी ने बढ़िया समझाया उनको फिर बैठा के, और हमने भी वो ज्ञान प्राप्त किया। तो भाभी जी ने बोला देखो भाई साहब अब आप भी समझ लो, और हमें तो देखो ज्ञान जहाँ से मिलो तुरंत समेट लेना चाहिए। उन्होंने बोला देखो भाई साहब हम गरीब ही हैं, चाहे हम एक लाख रुपए कमा रहे हैं, लेकिन पैसा होते हुए भी ये नहीं कि मुझे स्कूटर में बैठा, मतलब ऑटो में यहाँ ले आते बैठा के, हैं एक किलोमीटर गर्मी में पैदल चला के लिया है, क्या करेंगे लाख रुपए बचा के। तो कहने की बात यह है, क्या है गरीबी की, गरीबी क्या होती है, जब आप संसाधनों को एक्वायर नहीं कर पाते हैं तो वो गरीबी कहलाती है। अच्छा ये जो भाई, भाई साहब और भाभी जी वाला केस है, ये तो क्या केस है, पैसे थे लेकिन मन से नहीं किया। लेकिन आपको ये समझ में आना चाहिए कि गरीब कौन है, जो संसाधनों को प्राप्त करने में अक्षम होता है, यही गरीबी है। जैसे मुझे भोजन लगा, भूख लगी, अगर मैं अच्छे से जाके कहीं पे भी किसी रेस्टोरेंट में या किसी भी दुकान से फल फ्रूट लेके खा सकता हूँ तो मैं गरीब कहलाऊंगा कि नहीं? संसाधनों को यदि मैं प्राप्त नहीं कर पाता हूँ तो वो गरीब कहलाऊंगा। अच्छा ये गरीबी की भी बड़ी ज़बरदस्त कहानी है, स्टैंडर्ड्स होते हैं इसमें। मैं मेरे बच्चे को यदि ऑक्सफोर्ड में पढ़ाना चाहता हूँ तो मेरी जो कम्युनिटी होगी उसमें मैं गरीब हूँ, समझ गए। और उससे नीचे की कोई कम्युनिटी है जिसमें अपने बच्चे को वो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहता है, जो सरकारी स्कूल में पढ़ रहे हैं, तो उसका जो वर्ग है उसमें वो गरीब है, क्योंकि उसके साथ वालों के बच्चे यदि अंग्रेजी माध्यम विद्यालय में पढ़ रहे हैं तो। अब देखो वो शिक्षा नीति भी आई है, वो भी आपके साथ डिस्कस करनी है, है ना। ये जो पिछले सात आठ दस दिन गए हैं ना, ये बड़े ही शानदार गए हैं। ऐसे तीन चार डेली अखबार जब मैं देखता था तो मैंने कहा यार ये बड़े प्यारे प्यारे पॉइंट्स हैं, ये सब आपके साथ डिस्कस करने चाहिए। गरीबी समझ गए, मानव संसाधनों का क्षरण क्या हो गया, गरीबी हो गई। इसी तरीके से मुद्रा के मूल्य में जब क्षरण हो जाए तो उसी को हम क्या बोलते हैं, मुद्रास्फीति बोलते हैं। यदि आपको इंटरव्यू में जाके बैठने का मौका मिलेगा ना तो और मुद्रास्फीति पे कोई चर्चा पड़ जाए तो बोल देना साहब मुद्रा के मूल्य में क्षरण हो गया। जहाँ पहले में दस रुपये का पाँच गोलगप्पे आते थे अब चार ही आते हैं, यही बोल देना इंटरव्यूअर को, सब राजी हो जाएंगे। समझ गए। चलो डेफिनेशन क्या दी है कैबिनेट कमेटी ऑफ इकोनॉमिक अफेयर 2009 ने, मुद्रा के मूल्य स्तर में होने वाले लगातार वृद्धि। और इसमें भी ध्यान रखना ये क्या रहेगा, एक माह का औसत रहेगा। क्या रहेगा मेरे प्यारे दोस्तों? एक माह का औसत रहेगा। दूसरा, मुद्रा के क्रय शक्ति में होने वाली गिरावट। ये दोनों पॉइंटों को जब भी आप inflation के बारे में लिखो तो अवश्य लिखना। चलो, और ये दोनों घटनाएँ इंपॉर्टेंट बात, एक साथ घटनी चाहिए। ऐसा नहीं कि लगातार वृद्धि तो हो रही है लेकिन क्रय शक्ति में गिरावट नहीं हो रही। कैसे मतलब कि देखो आपके मूल्य स्तर में, मुद्रा के मूल्य स्तर में होने वाली लगातार वृद्धि, जैसे कि दस रुपए के आप जो गोलगप्पे लेने जाते थे पाँच तो मिल रहे हैं आपको, समझ गए ना। लेकिन क्या हो रहा है अब आपने क्या बोला, कोई बात नहीं तो पाँच क्या चार कर ले, मेरे पास दस की जगह आज बीस रुपए हैं, मतलब पैसे एक्स्ट्रा आ गए। जैसे आप समोसा लेने गए दुकान पे, ये बहुत गूढ़ बात है, इसको प्रेम प्रेम में समझ जाओ। जैसे आप समोसा लेने गए दस रुपये का, अब पहले तो क्या थे आपके पास दस रुपये थे, उसके अलावा एक्स्ट्रा पैसे नहीं थे, मतलब कि क्रय शक्ति में होने वाली गिरावट नहीं थी आपके पास। कि आपने बोला कि साहब भाई साहब विकास जी कितने कर दिए समोसे, मैंने कहा दस के दो कर दिए, तो बोला कोई बात नहीं पंद्रह रुपये लो और तीन दे दो, पाँच रुपये खूब पड़े अपने पास। और मैंने क्या देखा कि मेरे समोसों की सेल में कोई गिरावट ही नहीं आई। तो मैंने शाम को बैठ के सोचा कि ऐसा क्यों हुआ। ऐसा इसलिए हुआ कि भैया लोगों के पास पैसा एक्स्ट्रा आ गया, मतलब कि क्रय शक्ति में गिरावट नहीं हुई, समझ रहे हो। कीमतों में वृद्धि के साथ साथ क्रय शक्ति में भी गिरावट होनी चाहिए, तभी हम क्या बोलेंगे उसको मुद्रास्फीति बोलेंगे। ध्यान रखना दोनों रिलेटेड टर्म्स हैं। यह दोनों अगर इंसिडेंस साथ साथ घटित नहीं हो रहे हैं तो मुद्रास्फीति नहीं कहलाएगी, ये ध्यान रखना। ये किसने बोला है? Cabinet committee of economic affairs 2009 में मुद्रास्फीति के बारे में उन्होंने ये बात बोली थी। मतलब कि दोनों घटनाएँ एक साथ पाई जाती हैं और उसे ही हम मुद्रास्फीति कहेंगे। अर्थात मूल्यों में होने वाली लगातार वृद्धि और मुद्रा के क्रय शक्ति में होने वाली गिरावट, ये दोनों साथ साथ होंगी तभी हम इसको क्या बोलेंगे भैया, मुद्रास्फीति बोलेंगे। स्पष्ट है? अब देखो मुद्रास्फीति पढ़ने से पहले दो तीन चीज़ों के बारे में आपको और ध्यान होना चाहिए। क्या कि मुद्रास्फीति क्या है? केंद्र सूची का विषय है। कहाँ का विषय है? सेंटर सब्जेक्ट है। दूसरा, मुद्रास्फीति पूरे अर्थव्यवस्था में मांग आपूर्ति की गणना होती है, किसी स्थान विशेष की मांग आपूर्ति की गणना नहीं होती। जैसे सपोज करो आ, मैं लखनऊ में आ, आपके जो भी पॉश एरिया है, सपोज करो सिविल लाइन से, सामान्यतः सिविल लाइन्स एरिया सब जगह मिलता है। लखनऊ में मैं सिविल लाइन एरिया में रहता हूँ। सिविल लाइन एरिया में लौकी कितने की मिलती है? पचास रुपये की लौकी मिलती है, क्योंकि वहाँ पर सारे भैया नेता, बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट, सब अमीर व्यक्ति लोग रहते हैं। अच्छा, वहीं से अगर पाँच सात किलोमीटर बाद दूर चले जाता हूँ तो जो सामान्य मध्यम वर्ग की कोई बस्ती है, आ, जैसे मान लीजिए आप मदन मोहन मालवीय नगर है, उस मालवीय नगर में वही घिया आपको तीस रुपये किलो भी मिल जाएगी।
और थोड़ा सा और आप 10-15 किलोमीटर आगे जाते हैं, कोई रूरल एरिया के नज़दीक जाते हैं, तो यही घिया जो आपको तीस रुपये किलो मिल रही थी वहाँ पर आपको बीस रुपये किलो मिल जाती है। समझ रहे हैं? तो आपने क्या डिफरेंस देखा, बीस रुपये किलो गांव में थी, उससे आगे मालवीय नगर में तीस में थी, और सिविल लाइंस में तो पचास रुपये किलो घिया मिल रही थी। तो मुद्रास्फीति दोस्तों ये जब ही कहलाएगी जब गांव से लेके सिविल लाइंस में घिया के भाव बढ़े हुए मिले। समझ रहे हैं? ऐसा नहीं कि किसी क्षेत्र विशेष में भाव बढ़ रहे हों तो हम उसको बोलेंगे मुद्रास्फीति। ऐसा नहीं हो सकता कि मेरे इलाके में अगर ज़्यादा महंगी सब्जी बिक रही है तो मैं ऑफिस में या तुम्हारे साथ बैठ के आके बोल दूँ कि दोस्तों आज तो मुद्रास्फीति ने जान ले रखी है, बहुत ज़्यादा भयंकर बढ़ रही है। तो आप समझा देना, देखो सर आप जिस इलाके में रहते हो ना वहाँ लोग लूटते हैं आप लोगों को, वो ये मान के चलते हैं कि आप लोग बहुत पैसे वाले हैं। कभी हमारे इलाके में आओ, सब्जी लेनी है तो सुबह हमारे यहाँ मंडी लगती है, आ जाया करो आप, कोई मुद्रास्फीति नहीं है, क्यों अल्लाह मचाते हो। समझ गए? इंपॉर्टेंट बात कि पूरे अर्थव्यवस्था में एक तो मांग आपूर्ति की गणना होती है, इसीलिए हम देखो पूरी इकोनॉमी को कैलकुलेशन करते हैं तो आजकल किससे करते हैं, मुद्रास्फीति से करते हैं, और उसमें हम देखते हैं भैया क्या डिमांड है और क्या सप्लाई है। समझ गए? मांग आपूर्ति में गणना होती है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये किसी क्षेत्र विशेष की आपूर्ति की गणना नहीं होती है, ये एक पूरे वृहद एरिया की देखी जाती है, जैसे मेरे पूरे जिले की देखी जाएगी या पूरे राजस्थान की देखी जाएगी। समझ गए? क्लियर है? कैलकुलेट कौन करता है? कैलकुलेट करता है मॉस्पी। अब आप मुझे मॉस्पी का फुल फॉर्म, अब तो आपको वैसे रट गया होगा, मॉस्पी की फुल फॉर्म कहाँ बताओगे? कमेंट बॉक्स में बताओगे। बहुत दिन हो गए तुम्हारे मुंह से मॉस्पी की फुल फॉर्म सुने हुए। और कितने महीने का लेंगे भैया लगातार मूल्यों की वृद्धि? एक माह के औसत के आधार पर आकलन करेंगे। एक माह के औसत से मेरा क्या तात्पर्य है? देखो आज यदि एक तारीख को सब्जी तीस रुपये किलो मिल रही है आपको, तीस रुपये किलो प्याज मिल रहे हैं, और दस तारीख को वो आपको मिल रहे हैं चालीस रुपये किलो, और आपने देखा कि पंद्रह तारीख को ये पैंतालीस हो गया, और पचास, पचास रुपये आप मान लीजिए पच्चीस तारीख को हो गया, और तीस तारीख को ये फिर पच्चीस पे आ गया। तो एक तारीख से लेके तीस तारीख तक प्रत्येक दिन जो भाव रहे थे उसका एवरेज ले लिया जाएगा, मतलब एक साथ जोड़ के बटा तीस का भाग दे देंगे तो उस प्याज की एवरेज कीमत आ जाएगी। क्या आ जाएगी? एवरेज कीमत आ जाएगी। इसी को हम क्या मानेंगे? मुद्रास्फीति के लिए डेटा मान के चलेंगे। यहाँ तक क्लियर है? चलो अब बड़ी अच्छी छोटी छोटी सी बातें हैं, उनको भी देख लेते हैं। मुद्रास्फीति के कारण, देखो कारण समझने से पहले हमारे यहाँ जो इकोनॉमिस्ट थे ना, उन्होंने अपने हिसाब से बड़े अच्छे इंटरप्रिटेशन दिए हैं inflation के। जैसे 1970, मैंने इसमें एक बेंचमार्क आपको बताया, 1970 से पूर्व किस प्रकार से हम मुद्रास्फीति के कारण मानते थे और 1970 के बाद के हम मुद्रास्फीति के क्या कारण मानते हैं। देखो क्या है, इकोनॉमी में कई चेंजेस आए हैं। तो 1970 से पहले जो inflation होती थी उसके रीजंस अलग थे, और 1970 के बाद inflation में inflation होने के रीज़न डिफरेंट हो गए हैं।
अब देखो 1970 से पूर्व जो हमारे अर्थशास्त्री थे उन्होंने क्या बोला था कि भैया अभी की जो कंडीशन है ना उसके हिसाब से inflation के कारण क्या रहते हैं, एक तो होती है मांग जनित मुद्रास्फीति, जिसको हम क्या बोलते हैं आप सभी जानते हो, मांग मतलब भैया डिमांड। अच्छा इसका ध्यान रखना, जो जो डिमांड है ना ये क्या होती है दोस्तों, पुल होती है। क्या? डिमांड पुल होती है। अच्छा और दूसरा लागत जनित क्या होती है, ये कॉस्ट पुश होती है। पुल और पुश का ध्यान रखना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है। क्या जो अंग्रेजी वाले विद्यार्थी देख रहे हैं आप तो जानते होंगे जब डिमांड के साथ हमेशा पुल जुड़ेगा और कॉस्ट के साथ हमेशा क्या जुड़ेगा, पुश जुड़ेगा। एक ये पुल और पुश का भी बड़ा चक्कर रहता है। कभी भी आपकी कोई शोरूम जाओ, कोई ऑफिस जाओ तो उस पर लिखा रहता है गेट पर पुल या पुश, जो जो लिखा रहता है हमेशा पढ़े से पढ़ा लिखा आदमी भी वो उल्टा ही काम करता है। अगर पुल लिखा है, पुल मतलब खींचना, तो हम दरवाजे को क्या करेंगे, धक्का देंगे। यदि पुश लिखा है तो हम क्या करेंगे, उसको पुल करेंगे। मतलब अंदर से ही हमारा दिमाग क्या कहता है कि इसने पुल लिखा है तो पुश कर, अगर पुश लिखा है तो पुल कर। तो पुल क्या होता है, खींचना, और पुश क्या होता है, धक्का देना। समझ गए? तो दो तरह की भैया 1970 से पूर्व के अर्थशास्त्रियों ने कारण बताए मुद्रास्फीति के, एक मांग जनित मुद्रास्फीति और एक लागत जनित। अच्छा मांग जनित में क्या है, इस मांग जनित मुद्रास्फीति को ही कीनेशियन विचारधारा की मुद्रास्फीति बोलते हैं। मतलब साहब ये पढ़ाने लिखाने वाले एक इकोनॉमिस्ट थे, उनने क्या बोला था साहब, इस प्रकार की मुद्रास्फीति को आप क्या बोलोगे, डिमांड पुल। क्या बोलोगे, डिमांड पुल inflation बोलोगे। अच्छा अब इसके अंतर्गत क्या होता है, देखो ये तराजू आप जो देख रहे हैं, एक तरफ मांग है एक तरफ आपूर्ति है। ये तराजू हमेशा क्या होनी चाहिए, बराबर रहनी चाहिए। अगर ये बराबर नहीं है तो क्या है, मुद्रास्फीति में कहीं ना कहीं घटत या बढ़त में आपको देखने को मिलेगी। अच्छा मांग से क्या हो गया कि एकदम से विकास जी के समोसे बहुत फेमस हो गए बाजार में, जो देखे जो भीड़ लग रही मेरे दुकान के आगे, तो मैं क्या करूँगा, समोसों के दाम बढ़ा दूंगा। जब दुनिया टूट टूट के पड़ रही है मेरे यहाँ दुकान पे समोसा खरीदने के लिए, तो मैं क्यों उसको कम रखूँगा। हाँ, उसी में उतनी मेहनत जब मैं कर रहा हूँ तो उसका मैं प्रतिफल प्राप्त करने के लिए क्या करूँगा, समोसे के दाम बढ़ा दूंगा। तो ये क्या हो गई, मांग जनित हो गई। क्या हो गई, डिमांड पुल। इस डिमांड से मैंने क्या किया, पुल किया। डिमांड बढ़ रही है तो मैंने क्या किया, इससे मिलने वाले लाभ को पुल किया, और पुल किया उससे क्या हुआ, दाम बढ़ गए। समझ गए? किसी भी चीज़ की डिमांड बढ़ेगी तो क्या होगा। अब जैसे इंडस्ट्री में सब नशेड़ी बैठे हुए हैं, अब देखो मित्रों इंडस्ट्री में सब नशेड़ी बैठे हुए हैं, अब उनको ड्रग्स मिल नहीं रही, ड्रग्स की डिमांड बहुत ज़्यादा है लेकिन सप्लाई हो नहीं रही। जब सप्लाई नहीं हो रही तो क्या होगी, जो ड्रग्स पाँच हज़ार रुपये की मिलती थी आज वो पचास हज़ार रुपये में लेने में तैयार बैठे हुए हैं, सब नशेड़ी बने हुए हैं। अच्छा दूसरी बात, इसलिए कौन है, एक्टर हैं, हीरो नहीं है। दूसरी बात, आपूर्ति क्या होगी, देखो मांग तो उतनी ही है। सपोज करो समोसे जो मेरे एक दिन में हज़ार समोसे बिकते थे आज भी हज़ार ही बिक रहे हैं, मांग नहीं बढ़ी है। लेकिन हुआ क्या, आलू की फसल गड़बड़ा गई। आलू कैसे आ रहे हैं, बहुत ख़राब आलू आ रहे हैं। तो पीछे से यदि मेरे पास आपूर्ति नहीं होगी, सप्लाई नहीं होगी तो क्या होगा? समोसे तो मेरे पास आज भी हज़ार समोसे की डिमांड है जो कल थी, लेकिन मेरे पास उसका रॉ मटेरियल प्राप्त करने का आ, साधन नहीं है, तो क्या होगा? मुझे ऑब्वियस सी बात है लेने वाले ज़्यादा हैं, रॉ मटेरियल मेरे पास कम है, तो मैं उसके दाम बढ़ा दूंगा। ये भी एक कारण होता है। समझ गए? मांग और आपूर्ति सिंपल। और हमारी अर्थव्यवस्था में भी ये आप आसानी से समझ सकते हैं, कहीं पर मांग बढ़ रही है तो दाम बढ़ जाते हैं, कहीं पर आपूर्ति उसकी कम हो जाती है तो दाम फिर भी आप देखते हैं भैया बढ़ जाते हैं। समझ गए? मांग आपूर्ति का तराजू हमेशा समान रहना चाहिए, तो ही आपकी अर्थव्यवस्था कैसे चलेगी भैया? समानांतर नियंत्रित रूप से चलेगी। ठीक है, क्लियर है? अच्छा अब मुझे बताओ, इसके लिए सरकार क्या करेगी? अगर आपके यहाँ पे ये समस्या आ जाए तो सरकार क्या करेगी? सिंपल सी बात है भैया, इस तराजू में जौन सा पलड़ा भारी हो रहा है उसको वापस क्या करोगे आप? ठीक करने के लिए बराबर लेके आओगे। अब बराबर लाने के लिए क्या कर रहे हैं? यदि अगर मांग कम है तो आप क्या करोगे? देखो सॉरी, मांग यदि ज़्यादा है तो आप क्या करोगे? सब किसी चीज़ की मांग ज़्यादा है और उसके दाम बढ़ रहे हैं तो आप क्या कर सकते हो? टैक्स में छूट दे सकते हो, उसकी कीमत कम कर सकते हो। क्या कर सकते हो? जैसे कि मुद्रास्फीति उसमें भारी ना हो जाए। आपूर्ति में क्या है, अगर सपोज करो प्याज के दाम बढ़ रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं, बाहर से इंपोर्ट करके प्याज की सप्लाई बढ़ा सकते हैं, तो उससे क्या होगा, मार्केट में प्याज के दाम कम हो जाएंगे। बहुत सिंपल फंडा है, बड़े से बड़े कॉन्सेप्ट आपके इससे सॉल्व हो जाएंगे। देखो ये बात कब की हो रही है, 1970 के दशक के पूर्व की, जब अन्य ज़्यादा फैक्टर मुद्रास्फीति को प्रभावित नहीं करते थे। समझ गए। दूसरा, लागत जनित कॉस्ट पुश। कॉस्ट पुश में यही मान लीजिए भैया, जैसे कि मैंने आपको बताया कि मेरी जो फैक्टर कॉस्ट है, क्या उत्पादन मूल्य, फैक्टर कॉस्ट में आप सभी जानते हैं, मैंने बोल दिया साहब मैं आज से जो मजदूरी आपके करता हूँ सौ रुपये में नहीं करूँगा, मैं तो डेढ़ सौ रुपये लूँगा, मेरा घर का खर्चा नहीं चलता। तो क्या हो गया, तो दुकानदार क्या बोलेगा, कल को आप किसी दुकान पे कोई शर्ट लेने गए या आप किसी कोचिंग में गए एडमिशन लेने, तो आपने बोला कि साहब पिछले महीने तो आप हज़ार रुपये में एडमिशन ले रहे थे, आज आप डेढ़ हज़ार बोल रहे हैं। तो वहाँ के संचालक ने बोला कि साहब क्या करूँ, टीचरों ने मजदूरी बढ़ा दी। क्या टीचरों ने मजदूरी बढ़ा दी, फीस बढ़ा दी, इस कारण से हमें आप लोगों की फ़ीस भी बढ़ानी पड़ी। तो ये क्या है, आपकी लेबर, मतलब कि मजदूरी में क्या हो गया भैया, वेजेस में क्या हो गया, इंक्रीज हो गया। अच्छा, इसके साथ साथ जो आपका रॉ मटेरियल है ना, इस रॉ मटेरियल की अगर रेट में भी अगर इंक्रीज हो जाता है तो भी भैया ये फैक्टर कॉस्ट में आता है। समझ रहे हो ना, फैक्टर कॉस्ट बहुत अच्छे से हमने समझा है, लैंड, लेबर और आपकी पूंजी, समझ गए, श्रम, ये सारे इसके अंदर आते हैं, फैक्टर कॉस्ट में आते हैं। इनमें यदि वृद्धि होती है तो तय मान के चलो इसका इफेक्ट किस पर पड़ेगा, उत्पादों पे पड़ेगा। मतलब कि किसी भी उत्पाद के उत्पादन मूल्य में होने वाली वृद्धि ही आपकी फैक्टर कॉस्ट होती है, और इससे यदि किसी उत्पाद की कीमत बढ़ती है तो इसी को क्या बोलेंगे, लागत जनित मुद्रास्फीति बोलेंगे। समझ गए। देखो ये मोर और लेस जो टर्म्स है ना, इन टर्म्स को आपको फील कराना का ही मेरा उद्देश्य है। मांग जनित मुद्रास्फीति, लागत जनित मुद्रास्फीति, क्योंकि जो आपके प्रश्न आएंगे ना वो थोड़े से ट्रिकी आते हैं, सेंस वाले आते हैं कि आपको फील करना पड़ेगा कि भैया वो एग्जामिनर आपसे पूछ क्या रहा है, तब आप आसानी से इसका जवाब दे दोगे।
दोनों आपने देख ली, मांग जनित मुद्रास्फीति और लागत जनित मुद्रास्फीति। कब की बात करी? 1970 के पहले की बात करी। देखो 1970 के बाद विश्व में कई चेंजेस आने स्टार्ट हो गए और हम देखते हैं कि देखो बाहर यूरोपियन और आपके अमेरिकन वेस्टर्न कंट्रीज़ में ग्लोबलाइजेशन का दौर भी स्टार्ट हो गया था, जिसका प्रभाव हमारे यहाँ पर कब आया था? 1990 में जाके आया था। अब, अब यह जो चेंजेस आए मेरे प्यारे दोस्तों, इस चेंजेस के बाद हमारे इकोनॉमिक्स ने कई अन्य और विचारधाराएं लेके आए। किसके प्रति? Inflation के प्रति। उन्हीं में से एक विचारधारा थी मुद्रावादी विचारधारा। कौन सी? मुद्रावादी विचारधारा। ये क्या बोलती थी कि भैया जो आपकी डिमांड सप्लाई की जो थ्योरी है ना, इन्होंने इसको चुनौती दे दी थी। आप कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना, आप देखेंगे कि पहले एक बौद्धिक वर्ग ने एक फिलॉसफी या थ्योरी लेके आए, उसके अगेंस्ट में कुछ सालों बाद में एक नए बौद्धिक वर्ग निकलेगा जो क्या करेगा, अपने पिछले प्रोफेसर्स को चुनौती देगा, है ना। इसी प्रकार से 1970 के बाद में ये जो डिमांड सप्लाई की विचारधारा थी इसको चुनौती मिली और इन्होंने क्या बोला कि उत्पादन और मुद्रा आपूर्ति का जो संबंध आपने बताया है, इसमें दोस्तों उत्पादन और मुद्रा आपूर्ति का जो थ्योरी दी गई थी उसके अंदर क्या था, देखो इन्होंने बोला कि देखो आपने क्या किया है, ये जो मुद्रावादी विचारधारा में इन्होंने बोला कि आपने प्रोडक्शन तो नहीं बढ़ाया, क्या प्रोडक्शन तो नहीं बढ़ाया मार्केट में, लेकिन आपने क्या किया, मनी सप्लाई, आपने क्या किया, मनी सप्लाई को बढ़ा दिया। इन्होंने क्या बोला, इन्होंने विरोध किया कीनेशियन विचारधारा का। इन्होंने बोला कि साहब बाजार में देखो आपके कोई डिमांड सप्लाई का चक्कर नहीं पड़ा है, आपने इतने नोट छाप दिए कि लोगों के पास पैसा बहुत आ गया। सपोज करो आपने Economy में क्या किया, आपने 1 लाख करोड़ 50,000 करोड़ रुपए क्या कर दिए, किसानों का कर्जा माफ कर दिया, या फिर आपने इंफ्रास्ट्रक्चर में दबा के पैसा इन्फ्यूज कर दिया Economy में, तो क्या हो गया, लोगों के पास पैसा आ गया। उस पैसे से क्या हो गई भैया, आपकी Inflation बढ़ गई, मतलब कि लोगों के पास ज़्यादा पैसा आ गया। तो जहां मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था कि समोसा खरीदने में गया, जो समोसा मुझे 10 रुपये का 2 मिलते थे या 15 रुपये के मुझे 10 रुपये के 3 समोसे मिलते थे, अब मेरे पास ज़्यादा पैसा है तो मैं क्या बोलूँगा, कोई दिक्कत नहीं है भैया, आप 10 रुपये के दो दो चाहे एक दो, मेरी जेब में तो 20 रुपये पड़े हुए हैं, क्या 20 रुपये पड़े हुए हैं। तो इन्होंने यही कहा कि भैया देखो इसमें डिमांड सप्लाई का चक्कर नहीं है, जो अब आपकी Inflation बढ़ रही है वो इसलिए बढ़ रही है कि मार्केट में मुद्रा की आपूर्ति ज़्यादा हो गई है। किसकी हो गई है? मुद्रा की आपूर्ति ज़्यादा हो गई है, या डिमांड सप्लाई प्रोडक्ट की बात नहीं हो रही है यहाँ पर, उस प्रोडक्ट के लिए जो आप पैसा खर्च कर रहे हो वो लोगों के पास ज़्यादा आ गया। और इसी से भैया हमारी किसकी, उद्भव हुआ, मनी सप्लाई मैनेजमेंट का, मुद्रा आपूर्ति प्रबंधन का जन्म हुआ, जो हमने पढ़ा था। क्योंकि क्या हुआ दोस्तों, जैसे जैसे इकोनॉमी ग्रोथ करती गई ना, तो सरकार को नए नोट भी छापने पड़े, इकोनॉमी ग्रोथ हुई तो उनको इन्वेस्टमेंट भी करना पड़ा, उससे लोगों के पास भैया पैसा आना स्टार्ट हुआ, और जैसे ही पैसा आना ज़्यादा स्टार्ट हुआ तो क्या हो गई भैया, inflation बढ़ गई। जैसे कि कभी भी पे कमीशन आता है ना, सपोज करो सिक्स्थ पे कमीशन के बाद जैसे ही सेवन्थ पे कमीशन आया, पे कमीशन क्या होता है, जो भी सरकारी कर्मचारी नौकरी पेशा लोग हैं उसमें inflation के हिसाब से सरकार क्या करती है, उनकी तनख्वाह में वृद्धि कर देती है। तो जब भी आप देखना जैसे ही पे कमीशन लागू होता है तो मार्केट में 2-4% का तो आपको inflation वैसे ही देखने को मिल जाएगा। क्यों देखने को मिल जाएगा? सारे दुकानदार और सारे उद्योगपति जानते हैं कि अब इनकी तनख्वाह बढ़ गई, पैसा इनके पास ज़्यादा आ गया, समझ गए। और इसीलिए भैया इसका नकारात्मक प्रभाव ना हो, इसीलिए आरबीआई में हमने देखा था उर्जित पटेल जी की अध्यक्षता में मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी बनी थी, समझ गए, 4 वर्ष पूर्व। और उसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या देखती थी भैया कि inflation कितनी बढ़नी है, कितनी घटनी चाहिए, इस पर उन्होंने तय किया था। और उसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने यह तय किया था कि जो inflation है वह मेरे प्यारे दोस्तों 4% प्लस माइनस 2 के आसपास ही रहनी चाहिए, इससे ना तो 2% से कम होनी चाहिए ना 6% से ज़्यादा होनी चाहिए। मुद्रावादी विचारधारा समझ गए, ये कीनेशियन विचारधारा के अपोजिट मतलब इनके अगेंस्ट में आई थी, उन्होंने इसको चुनौती दी थी। उत्पादन आपका वही बराबर है लेकिन मुद्रा आपूर्ति आपकी बढ़ गई, समझ गए ना, ये साइन का मतलब स्पष्ट है। चलिए, मतलब आपने ये देख लिया कि मुद्रास्फीति के कारण समझे, 1970 से पूर्व के क्या कारण थे, 1970 के बाद के क्या कारण है। मुद्रास्फीति के कारण देख लिए। अब इन कारण देख लिए तब आपको बड़ा आसान हो जाता है उपाय करना। जैसे अगर मुझे मालूम पड़ गया साहब विकास जी को कोरोना हो गया, तो अब मैं सही ट्रीटमेंट ले सकता हूँ। खांसी, जुकाम, या एक बार आपको मालूम पड़ गया कि भैया ये समस्या है तो उसकी दवाई वही चालू कर दें। तो इसी प्रकार मुद्रास्फीति जो थी, ये मुद्रास्फीति के कारण हमने देखे कि भैया मांग जनित होती है, लागत जनित होती है। एक हमने देखा 1970 के बाद मुद्रावादी विचारधारा, इसको मोनेटोनिस्ट भी बोलते हैं ना, इसको मैं आपको ये भी लिख देता हूँ अंग्रेजी वालों बच्चों के लिए, मोनेटरिस्ट है ना, इसको मोनेटरिस्ट भी बोलते हैं। अब इनके उपाय कर लेते हैं, जब हमें समस्या मालूम पड़ गई तो उसके उपाय भी निकाल लेते हैं। देखो इसके उपाय तीन ही पक्षों पे चलेंगे, आपूर्ति पक्ष पे, लागत पक्ष पे और मौद्रिक उपाय। यदि आपूर्ति पक्ष की मैं बात करूं तो देखो हमारे भारत में जब भी खाद्य पदार्थों की कमी होती है, जैसे खाद्य में जैसे प्याज हो गया, ऑयल हो गया, तो हम दालों को भी पहले तो काफ़ी इंपोर्ट किया करते थे। इसी प्रकार से तेल, खाद्य तेल का भी हम इंडोनेशिया से बहुत इंपोर्ट करते हैं। कौन से? पाम ऑयल। आप देखिए आजकल पाम ऑयल खूब मिलता है और पाम ऑयल को खूब मिक्स करके अन्य तेल बनाए जाते हैं, समझ गए। तो इस प्रकार के खाद्य तेलों को हम क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं, जिससे हमारे यहाँ पर खाद्य सामग्रियों की कीमत अधिक सीमा से ना बढ़े। <clears throat> समझ गए। तो आपूर्ति पक्ष में आप क्या क्या कर सकते हो, अब आपके पास उपाय भी आ गए। कौन कौन से उपाय हो गए?
और इसको बोलेंगे हम सप्लाई साइड मेजर। क्या बोलेंगे? सप्लाई साइड मेजर, ठीक है ना। एक एक मेजर में इसमें देख लो। देखो अगर आपने खूब देखा है प्याज और चीनी का हम आयात करते हैं, क्यों करते हैं कि इनकी भैया कीमत नहीं बढ़ जाए। तो पहला उपाय हम क्या कर सकते हैं कि सामान्यतः जो खाद्य सामग्री से हम देखते हैं कि ज़्यादा हाहाकार मचता है, उसके लिए आयात के माध्यम से हम ये उपाय कर सकते हैं। अच्छा अब मुझे बताओ, ये जो आपने आयात किया, क्या कैसा उपाय है? ये शॉर्ट टर्म है या लॉन्ग टर्म है? आप बिल्कुल सही समझ रहे होंगे कि ये एक शॉर्ट टर्म लघु अवधि का उपाय है। कैसा उपाय है? लघु अवधि का उपाय है। क्यों है? अरे भैया क्या आप हमेशा ही ऐसी स्थिति रहने दोगे कि हमारे देश में इसका उत्पादन नहीं बढ़ाओगे? जैसे दालें हैं, दालों को हमने अब काफ़ी उत्पादन बढ़ा दिया। पहले हम दालें तीस से चालीस प्रतिशत दालें हम आयात ही किया करते थे, लेकिन अब दालों के मामले में हम आत्मनिर्भर होते जा रहे हैं। और क्यों ज़रूरी है दालों के भैया उत्पादन बढ़ाना? मेन सोर्स ऑफ प्रोटीन हमारे यहाँ के निवासियों के लिए दाल ही हैं, है ना। देखते हैं कि एक बड़ा सेक्शन क्या है हमारा, नॉन वेजिटेरियन है, और एक ऐसा फूड है जो गरीब तक भी पहुंच जाए, गरीब की थाली में भी प्रोटीन पहुंचे, और स्वस्थ मानव पूंजी रहेगी तो देश भी क्या रहेगा, मजबूत और मानव पूंजी के रूप में सशक्त बनता जाएगा। समझ गए? दूसरी बात, आयात के अलावा आप क्या कर सकते हो, जैसे दीर्घ अवधि के यदि आपको उपाय करने हैं तो दीर्घ अवधि के लिए फिर आप क्या करोगे, आप करोगे इस प्रकार के हमारे यहाँ पर सिस्टम बने, इस प्रकार की नई टेक्नोलॉजी आए या इस प्रकार की खेती के साधन अपनाएं कि हमारे यहाँ पर यहीं पर इसकी उपज बढ़ जाए। समझ गए? क्या करें, उत्पादन को बढ़ाने का प्रयास करें। अच्छा, इसके साथ साथ हम और क्या कर सकते हैं, देखो भंडारण, परिवहन, है ना, परिवहन के साथ आप जोड़ देना वितरण, और साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट काम हम क्या कम कर सकते हैं, जमाखोरी, जिसको हम बोलते हैं होर्डिंग। क्या बोलते हैं? होर्डिंग। जमाखोरी पे आप नकील कर सकते हो। भंडारण व्यवस्था इस प्रकार से हो कि आपके भैया जितने भी एफसीआई के गोदाम हैं वहाँ पर टनों के टन बारिश में अनाज खराब ना हो जाए, भंडारण की बढ़िया व्यवस्था करें। देखो आज ही मैं न्यूज़पेपर में देख रहा था, न्यूज़पेपर में आया था कि भैया कि नाफेड के साथ मिलके 300 के आसपास बड़ी अच्छी मंडियां बनाने का प्लान चल रहा है, है ना। और वो देखना प्लान होने के बाद में किसानों को इसका बेहद लाभ भी मिलने वाला है। ठीक है, दूसरा पक्ष और देख लेते हैं। एक है भैया लागत पक्ष। लागत पक्ष में हमें क्या देखना है, देखो कॉस्टिंग कैसे कम हो सकती है ये देखना है। अगर किसी वस्तु की कॉस्टिंग बढ़ रही है तो सरकार क्या कर सकती है, आपके पास क्या उपाय है? आपके पास एक ही मात्र उपाय है कि इनडायरेक्ट टैक्सेस को कम करके आप उसकी कीमत को कम कर सकते हैं। जैसे आप नमकीन का पैकेट लेने जाते हो, अगर वो सौ रुपये का नमकीन का पैकेट है, सरकार उसमें इनडायरेक्ट टैक्स को कम कर दे, उस पर जीएसटी जो लगा रखी है उसको कम कर दे, तो क्या होगा, मुद्रास्फीति को कम करने में आपको सहायता मिल जाएगी। ये देखो जो भी उपाय मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये सारे उपाय कैसे हैं, लघु अवधि के उपाय हैं, है ना। लागत पक्ष में क्या कर सकते हो आप, आपकी फैक्टर कॉस्ट को आप कम कर सकते हो। दूसरा, साथ ही साथ सरकार क्या करेगी इसमें, सरकार मेरे प्यारे दोस्तों इसमें इनडायरेक्ट टैक्स है ना, अब ये तो हमने ख़त्म कर दिया, तो क्या करेगी भैया, जीएसटी को कम करके आप अपनी मुद्रास्फीति को नियंत्रित में ला सकते हो। समझ रहे हो भैया? अब इसमें क्या क्या हो सकता है, देखो कस्टम ड्यूटी हो गई आपकी, एक्साइज ड्यूटी हो गई, जिन जिन प्रोडक्ट्स पे लगती है उनके द्वारा आप क्या कर सकते हो, अपनी लागत पक्ष को कम करवा सकते हो। 2003 में हमें दो सिनेरियो देखने के मिले थे। क्या देखने को मिले थे? एक तो दोस्तों कच्चे तेल और इस्पात। हमें एक सिनेरियो देखने को मिला था कि कच्चे तेल और इस्पात के दाम एकदम से बढ़ने लग गए थे। उस समय हमने क्या किया था, हमने भैया जो हम आयात कर रहे थे, एक तो हमने उसमें टैक्स की कम, टैक्स कम किया, दूसरा हमने क्या किया, राज्यों को जो हम तेल दे रहे थे और राज्यों ने भी क्या किया, उस पर उस समय जो वैट लगता था उस वैट को कम किया। अच्छा, इनका क्या प्रभाव पड़ता है, देखो इसका डायरेक्ट प्रभाव पड़ता है। एक तो पेट्रोल का, पेट्रोल की कीमत बढ़ने का क्यूमुलेटिव इफेक्ट पड़ता है कि अगर भैया भाड़ा अगर आपका ज़्यादा आप दे रहे हो तो उसका प्रभाव अन्य वस्तुओं में भी पड़ता है। लेकिन हमारी अर्थव्यवस्था में केवल एक विडंबना देखने को मिलती है कि इसका जो क्यूमुलेटिव इफेक्ट है ना, वो एक रुपये की जगह छः सात रुपये तक बढ़ा देते हैं। कैसे? देखो सपोज करो पेट्रोल के दाम आपके सत्तर से बहत्तर रुपये हो गए और हल्ला मच जाता है कि दो रुपये आपके पेट्रोल के दाम बढ़ गए, प्रति किलोमीटर बढ़ गए। अच्छा, जैसे कि आप एक आ, कोई ऑटो है उसमें डेली का सौ किलो सामान आप लेके आते हो, कितना? सौ किलो सामान लेके आते हो, समझ गए? और आपने डेली गाड़ी चलाई, सौ किलोमीटर गाड़ी चलाई, कितनी गाड़ी चलाई? सौ किलोमीटर गाड़ी चलाई। तो सौ किलोमीटर गाड़ी चलाई है, मैं मान के चलता हूँ कि एक किलोमीटर पे आपके दो रुपये की एक्स्ट्रा कॉस्टिंग आ रही है, दो रुपये पेट्रोल को, पेट्रोल का रेट बढ़ने पर। तो कितनी हो गई, दो सौ रुपये फालतू लग गए आपके। अच्छा, अब वो सौ रुपये का सामान है, मैं ये मान के चलता हूँ वो एक सामान आपका दस रुपये का था, कितने का था? दस रुपये का मान के चलता हूँ, और वो सामान कितने का हो गया आपका, एक हज़ार रुपये का हो गया। अब वो दो सौ रुपये आप किस में जोड़ोगे, इस एक हज़ार में जोड़ोगे, यही करोगे ना आप। अब होता क्या है दोस्तों, जैसे एक हज़ार रुपये का सामान था वो दो सौ रुपये वो पूरे के पूरे सौ आइटमों में विभक्त होने चाहिए थे, समझ रहे हो। लेकिन होता क्या है, होता ये है कि भैया वो सौ रुपये का सामान सीधे एक सौ तीन, एक सौ चार रुपये का, एक सौ पाँच रुपये का बढ़ जाता है। ये बहुत बड़ी समस्या है, समझ गए ना उसका। और हमारे पास ऐसा कोई सरकारी तंत्र भी नहीं है कि हम इस पर रोकथाम कर सकें, कहीं पर हम निगरानी कर सकें कि जो कीमतें बढ़ी हैं क्या उसी अनुपात में अन्य सामग्रियों की भी कीमतें बढ़ी हैं क्या। तो इसके लिए सरकार को एक ऐसा मैकेनिज्म क्रिएट करना चाहिए। <clears throat> लेकिन क्या है भैया दोस्तों, सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, हमारे यहाँ पर आज भी हम बैंकिंग ट्रांजैक्शन की ही ढंग से सर्विलांस नहीं कर पाते। उसके पीछे कारण क्या है कि हमारे पास सुपर कंप्यूटर्स की बेहद कमी है। और ये जितनी भी गणना कैलकुलेशन वाली चीज़ें ना, इनकी कैलकुलेशन के लिए देश के पास सुपर कंप्यूटर होना अत्यधिक आवश्यक है।
समझ गए? क्या कर सकते हो आप लागत पक्ष में? आप फैक्टर कॉस्ट कम कर सकते हो और सरकार उसमें क्या कर सकती है, सरकार के जो टैक्स लगाने वाली बातें हैं उसको भी लागत पक्ष में कम कर सकती है। समझ गए? देखो इसमें मोर और लेस बहुत थोड़ा सा अंतर रहता है सप्लाई साइड में डिमांड साइड में। आपको बस ये चीज़ समझ में आना चाहिए किस चीज़ की डिमांड प्रभावित हो रही है और उस वस्तु के लिए सरकार क्या कदम उठा सकती है, पर्टिकुलर चीज़ के लिए भी। समझ गए? अच्छा, और इसमें एक चीज़ और देख लीजिए, दीर्घ अवधि के लिए हमें क्या करना चाहिए? मेरे प्यारे दोस्तों, दीर्घ अवधि के लिए एक ही एक उपाय है, जो लोकल फॉर वोकल, लोकल के लिए वोकल जो कहा था भैया प्रधानमंत्री मोदी जी ने, आवश्यकता अनुसार, आवश्यकता अनुसार हमें क्या करना पड़ेगा, उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा। इसके अलावा और कोई इलाज नहीं है, दीर्घकालिक रूप में आपको इसको कंट्रोल करना है तो। समझ गए? अब एक बहुत इंपॉर्टेंट इसका पक्ष आ जाता है मौद्रिक उपाय, जिसके बारे में वैसे हमने बैंकिंग का चैप्टर किया था, मौद्रिक नीति करी थी, उसमें विस्तृत रूप से चर्चा करी थी। इसको एक बार और रिवाइज कर लेते हैं। मॉनेटरी पॉलिसीज में क्या क्या आ सकता है? बिल्कुल सही बोला आपने, मन में सोचा भी होगा, सी आर आर हो गया, एस एल आर हो गया, आपकी बैंक रेट हो गई, ये सारे क्या उपाय हैं, रेपो रेपो दर हो गई, ये सारे आपके क्या उपाय हैं, ये मौद्रिक नीति के उपाय हैं। अच्छा, अगर महंगाई बढ़ रही है उसको कम करने के लिए क्या करोगे आप, इन सबको बढ़ा दो, सी आर बढ़ा दो, आप एस एल आर बढ़ा दो और रेपो रेट बढ़ा दो, बैंक रेट बढ़ा दो, तो उससे क्या होगा, बाजार में लोन के लिए पैसा कम जाएगा। अच्छा, लोग लोन कम लेंगे, पैसा उनके पास कम जाएगा, तो क्या होगा, उसका रिफ्लेक्ट क्या पड़ेगा, लोगों की क्रय करने की शक्ति में कमी आ जाएगी। स्पष्ट बात है। अब इसमें दो बात तुम्हें तुरंत समझ में आ जानी चाहिए, क्योंकि हमने मौद्रिक नीति बहुत अच्छे से पढ़ी थी। देखो, जो रोज़मर्रा के सामान है ना, सब्जी, तेल, घी, इन सामानों का C L R, S L R, bank rate, repo rate का क्या इतना ज़बरदस्त प्रभाव पड़ता है क्या? थोड़ा सा ब्रेन स्टॉर्मिंग करो दोस्तों, नहीं पड़ेगा। क्या नहीं पड़ेगा? अच्छा, इनसे सबसे ज़्यादा प्रभाव किस पे पड़ेगा? आपके इंफ्रास्ट्रक्चर के जितने प्रोजेक्ट्स हैं उस पर ज़बरदस्त प्रभाव पड़ेगा। क्यों? अरे भैया, लोन ही नहीं मिलेगा जब आपको सस्ता लोन ही नहीं मिलेगा तो आप इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा करोगे क्या? नहीं करोगे ना। जब इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा नहीं करोगे तो उससे रिलेटेड जो एक्टिविटीज़ हैं उन सब में क्या आएगी भैया, मंदी आएगी, या उससे आपके आ, मार्केट में पैसे की सर्कुलेशन कम हो जाएगी। समझ गए? लेकिन तेल, घी, सब्जी जो डेली के हमारे रोज़मर्रा के आइटम है, इस पे इन मदों का इतना विशेष प्रभाव नहीं पड़ता है। विशेष ध्यान रखना, प्रभाव पड़ता है लेकिन विशेष प्रभाव नहीं पड़ता है। समझ गए? मतलब हमारे फूड आइटम हुए उसमें C L R, S L R, bank rate, repo rate, इनका इतना प्रभाव नहीं पड़ता है। बड़े इंडस्ट्रीज़ को ज़रूर प्रभाव पड़ता है, उससे ज़रूर प्रभावित होते हैं। सपोज करो कि एकदम से गाड़ियों के दाम बढ़ाने लग दिए, या एकदम से आप देखते हैं कि भैया कि इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से महंगाई बढ़ रही है, लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा आ रहा है, सरकार ने इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर ज़्यादा पैसा इन्फ्यूज़ कर दिया और उसकी वजह से लोगों के पास पैसा ज़्यादा अधिक आ रहा है, तो आप इनको बढ़ा दीजिए। उससे क्या होगा, बाजार में पैसा कम जाएगा, पैसा कम जाएगा तो उसका इफेक्ट पड़ता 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 नीचे तक आएगा, नीचे तक क्या आएगा, मेरी जेब में पैसा खर्च करने के लिए कम आएगा। स्पष्ट है? लेकिन इसका भी ध्यान रखना, अगर लंबे समय तक ये मौद्रिक नीति के आप उपाय अपनाते हो तो इसका क्या होता है, ऋणात्मक प्रभाव पड़ता है अर्थव्यवस्था पे। और उसका फिर वही एकमात्र उपाय क्या है, उत्पादन बढ़ाओ, टेक्नोलॉजी लाओ और अपनी क्षमता को ही समृद्ध करो। देखो दोस्तों क्या था, कल कल दोस्तों हमारे बालक के लिए वो गांव गया था तो उसने वो देख लिया, एक एक वाटर गेम आता है जिसमें क्या आप ऐसे ऐसे करो तो रिंग डालनी होती है, आ, एक काउंसिल होता है हाथ से खेलने का। और वो गांव में देखा तो वो शायद गांव में तीस रुपये का था और वो गांव में भी मेड इन चाइना था। तो उस समय वो लिया नहीं कि साहब मेड इन चाइना इसको लेंगे नहीं, ठीक है। अब शहर आ गए तो हमने कहा शहर में ढूंढते हैं कहीं मिल जाए तो। फिर कल शाम को हम नहीं नहीं करते हुए तो कोई दस बारह टॉयज़ की दुकान पे घूमे, लेकिन हमें वो कौंसल जो होता है, मतलब एक छोटा सा खिलौना जो होता है वो पानी में, आपको ध्यान है कभी मेले में आप जाते होंगे, पहले गांव में मेले लगते होंगे तो प्लास्टिक का आता है ना जिसमें वो दबाते रहते हैं, एक तरह दबाते हैं तो गोला सा जाता है उसमें, आ, वो रिंग उसमें फंस जाती है पानी के अंदर, पानी में ऐसे प्रेशर से करने का होता है, वाटर गेम बोलते हैं, रिंग बॉल भी बोलते हैं इसको आजकल। कहीं पर भी दसों दुकानों पर हमें मेड इन इंडिया नहीं मिला, वो सब जगह मेड इन चाइना था। एक दुकान पे जो पचास रुपये का था, एक बड़ी दुकान पे वही आइटम हमें अस्सी रुपये का मिल रहा था। कहने का मेरा तात्पर्य क्या है कि हमें हमारी उत्पादन क्षमता और टेक्नोलॉजी में एनहांसमेंट करना ही पड़ेगा। एक छोटा सा ऐसा खिलौना जो आज से दस पंद्रह वर्ष पूर्व हमारे गांव के मेलों में दस दस पाँच पाँच दो दो तीन तीन रुपये में यूं ही मिला करता था, वह खिलौना भी आज ऑब्सोलीट हो गया हमारे मार्केट में। क्यों? क्या हमारी नीतियां ऐसी थी कि हमने देश के खिलौना उद्योग को बढ़ावा नहीं दिया? क्या उस समय जो बनाने वाले खिलौना उद्योग थे उनको हम टेक्नोलॉजी नहीं दे सकते थे? अभी तो विज़न की बात है। अब देखो खिलौना उद्योग के लिए नई नीति आई है। अभी वर्तमान में पिछले सप्ताह ही मोदी जी ने एक घोषणा करी थी कि भैया खिलौना व्यवसायियों को सरकार मदद देगी, तकनीक देगी, क्योंकि जो मार्केट में इस समय नब्बे प्रतिशत जिस किसका राज है, चाइनीज़ टॉयज़ का राज है। तो भैया ये आप लंबे समय तक नहीं दे सकते मौद्रिक नीति के उपाय, आपको अल्टीमेटली क्या करना पड़ेगा, अपना प्रोडक्शन प्लस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या करनी पड़ेगी, एनहांस करनी पड़ेगी, बढ़ानी पड़ेगी, बिना उसके अलावा कोई चारा नहीं है। क्लियर है यहाँ तक? हमने आज क्या क्या देखा? देखो मैं पूरी कोशिश करूँगा कि ये जो एक घंटे को डेढ़ दो घंटे करके लेके जाऊँ, लेकिन मुझे थोड़ा सा एक दो दिन का समय दो आप, है ना। पूरी कोशिश करूँगा कि जल्द से जल्द इसको खींच दूँ। और आज हमने क्या देखा था, मुद्रास्फीति हमने स्टार्ट किया, और मुद्रास्फीति में हमने पहले देख लिया भैया इसके तीन पिलर होते हैं अर्थव्यवस्था के, उनमें से एक मजबूत पिलर है। फिर हमने इसकी डेफिनेशन समझी, cabinet committee of economic affairs की भी डेफिनेशन देखी और उससे कुछ मूल छोटी छोटी इंपॉर्टेंट बातों को समझा। फिर हमने देखा कि भैया मुद्रास्फीति बढ़ने के कारण क्या हैं, और उसको हमने देखा कि भैया अब इसके उपाय क्या हैं। जब कारण समझ में आ गए तो हमने तीन उपाय भी देख लिए। इसके बाद हम देखेंगे भैया मुद्रास्फीति के प्रकार, और प्रकार में भी आ, आपको कल बड़े आनंद आएंगे कि सामान्यतः जो हम प्रकार देखते हैं उसमें बड़ा बड़ा माइन्यूट सा भेद है। इन प्रकारों को देखेंगे, प्रकार देखने के बाद फिर देखेंगे कितने टाइप्स ऑफ इकोनॉमी या कितने टाइप के मुद्रास्फीति आती है, उनको भी समझेंगे। चलो कल फिर मिलेंगे। बहुत दिनों बाद आपसे मुलाकात हुई, आपके साथ बातचीत हुई, इसका बड़ा आनंद आया, मेरे को भी बहुत खुशी है। जितना खून कम हुआ होगा पिछले आठ दस दिन में, आज आपके साथ क्लास लेके वो पुनः बढ़ गया होगा। अच्छा, और अब तैयारी पुनः बढ़िया से कर लेना। मैं ये मान के चलता हूँ कि जितना आपने पढ़ा है वो तो एटलीस्ट आपने रिवाइज़ कर लिया होगा। और देखो ये मुद्रास्फीति में बड़े प्यार से एक एक चीज़ खोल के लेके चलूँगा, है ना, जिससे कि आप आने वाले अन्य टॉपिकों से भी इसको रिलेट करके चलो। और मौद्रिक नीति और मुद्रास्फीति ये दोनों जुड़वा भाई हैं। क्या जुड़वा भाई है? मौद्रिक नीति के लिए क्या क्या इंप्लीमेंटेशन आज की अर्थव्यवस्था में हम लागू करते हैं वो टोटली डिपेंडेंट किस पे है, हमारी मॉनेटरी पॉलिसी पे है। तो मॉनेटरी पॉलिसी के जो जो अवयव हमने समझे थे उसको इससे रिलेट करते चलेंगे, और आपने वो अच्छे से पढ़ा है तो आप आसानी से इसके लिए उपाय ढूंढ पाएंगे। क्लियर है? चलिए धन्यवाद बहुत बहुत साथ जुड़ने के लिए। कल फिर मिलेंगे, मुद्रास्फीति को आगे बढ़ाएंगे और नए धीरे धीरे टॉपिक्स भी मैं अब जल्दी स्टार्ट कर दूंगा। नमस्कार, धन्यवाद।